सूर्य प्रकाश देता है, ज्ञान देता है, प्रखरता देता है, सब कुछ देता है। पर सबसे बड़ी बात यह है सूर्य में कि सूर्य जो है वो gayatri का देवता है और उसी के नाते सद्बुद्धि भी देता है। सूर्य न होता तो मित्रों शायद इस धरती पर जीवन न होता। सूर्य ने जीवन भी दिया, प्राण भी दिया और हम सबको बुद्धि दी, प्रज्ञा दी, और उसी की वजह से आज इतना बड़ा सृष्टि का प्रकल्प खड़ा हो गया। मित्रों, सूर्य और gayatri, प्रखरता और प्रज्ञा, ये साथ साथ जुड़े हुए हैं दोनों के दोनों, और उसी के साथ तीसरे रूप में आज मिल गई हैं माँ गंगा, सजलता की प्रतीक। हम सब प्रार्थना करें माँ gayatri से, सूर्य भगवान से, माँ गंगा से कि हमारे जीवन को सत प्रेरणा दें, श्रेष्ठ मार्ग पर चलने की हमेशा सतत प्रेरणा देते रहें, ताकि हम कभी गलती से भी गलत मार्ग पर न चले जाएं, भूल से भी गलत मार्ग पर न चले जाएं। सही गलत का चयन हमें करना है और हमें उन मार्गों पर चलना है जिन मार्गों पर चल कर के लोगों ने महामानव की उपाधि प्राप्त की। हमें भी परम पूज्य गुरुदेव जैसा बनना है, थोड़े अंश में सही, पाँच परसेंट, दस परसेंट, बीस परसेंट, जितना हम बन सकें उतना बनने की कोशिश करना चाहिए। परम पूज्य गुरुदेव अपने माध्यम से एक ऐसी लीगेसी, ऐसी ऐसी परंपरा छोड़ गए हैं जिस पे चलने के लिए सबको आमंत्रण है। गुरुदेव ने कहा हमारे अंग अवयवों से, हमारे अंग अवयव जितने हैं वो हमारे साथ जुड़ जाएं और हमारे जैसे बन जाएं। ऐसा कोई गुरु नहीं आया, ऐसा कोई महामंडलेश्वर नहीं आया, ऐसा कोई बहुत बड़े संतों की बिरादरी में से कोई आदमी नहीं आया जिसने कहा हो तुम हमारे जैसे बन जाओ। उन्होंने कहा हम ये हमारे जैसे बन जाएंगे तो हमारा क्या होगा। परम पूज्य गुरुदेव ने कहा सब तुम सब हमारे जैसे बन जाओ और तुम सब हमारे अंग अवयव बन जाओ। गुरुदेव ने अंग अवयव बना करके इतना बड़ा काम किया है कि गुरुदेव के नाखून, गुरुदेव के उंगली, गुरुदेव के हाथ, पैर हम सब हैं और हम सब मिलकर के एक मशाल बनाते हैं जो हमारे मिशन का मूल जो चिन्ह है वह है वो मशाल, ज्ञान यज्ञ की लाल मशाल। वो ज्ञान यज्ञ की लाल मशाल जल रही है, इसलिए अनवरत हम सब लोग पूरी तरह से उनसे जुड़े हुए हैं। आइए गुरुदेव का ध्यान करते हुए, सूर्य का ध्यान करते हुए gayatri mantra बोलें।
ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुरेव महेश्वरः गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। मातृवत् लालयित्री च पितृवत् मार्गदर्शिका नमोऽस्तु गुरुसत्तायै श्रद्धा प्रज्ञायुता च या, श्रद्धा प्रज्ञायुता च या। परम पूज्य गुरुदेव और परम वंदनीय माता जी की सूक्ष्म उपस्थिति में यहाँ बैठे हमारे देश विदेश से आए हुए बहुत सारे कार्यकर्ता, हमारे देवतुल्य भाइयों, देवी स्वरूपा बहनों, शक्ति स्वरूपा माताओं, आज इस पावन दिन गंगा दशहरा, और उसमें भी बड़ी कठिनाई से यहाँ तक कि मुझे नहीं मालूम था कि haridwar में प्रवेश इतना कठिन हो जाएगा कि लोगों को आठ आठ नौ नौ घंटे लगेंगे haridwar में आने के लिए, haridwar तक पहुंचने के लिए चार घंटे तीन घंटे, पर haridwar में हमारे पास तक आने के लिए लोगों को सात सात आठ आठ घंटे लग रहे हैं। और उन कठिन परिस्थितियों में आप आए हैं, आप सौभाग्य के पात्र हैं, धन्यवाद के पात्र हैं आप सबको। ये जो आज का दिन है बड़ा पावन दिन है। Gayatri चेतना का अवतरण धरती पे हुआ आज के दिन। गंगा का अवतरण इस धरती पे हुआ गंगा दशहरे के रूप में। संस्कृति के ये दो सबसे महत्वपूर्ण प्रतीक हैं, गंगा और Gayatri. ये हमारे दो पावन प्रतीक हैं। भारतीय संस्कृति इसी आधार पर महान बनी और सबसे पहली संस्कृति कहलाई सा प्रथमा संस्कृति विश्ववारा। मनुष्य की आंतरिक जीवन की पवित्रता का नाम है Gayatri, आंतरिक जीवन। और बहिरंग जीवन की पवित्रता जिससे उसका व्यवहार दिखाई पड़ता है उसका नाम है हमारी माता गंगा, जिसने कि इस धरती पर आकर हम सबका कल्याण किया। और कोई दोष देश नहीं मिला उसको। वो अमेरिका भी जा सकती थी, वो रूस भी जा सकती थी, थोड़ा पास में पाकिस्तान भी था, वहाँ भी जा सकती थी, पर वहाँ नहीं गई। उसको छोड़ करके हमारे यहाँ आई और हमारे यहाँ आकर के हमारे यहाँ अवतरित होकर पूरे आर्यावर्त को सींचती हुई चली गई। मित्रों, इसीलिए मैं मानता हूँ कि हमारा देश महान है, हमारा देश महान है। और इस देश ने ही में ही ये ताकत थी कि वो गंगा का आह्वान कर सकती थी, गंगा को धारण कर सकती थी। इसलिए ये देश माँ गंगा को अपने देश में पाता है तो बहुत बहुत सुखी महसूस करता है। दोनों का जो उत्पत्ति स्थल है वह है गोमुख। गोमुख हिमालय, हिमालय से निकली, गोमुख से निकली Gayatri भी निकली, हिमालय से निकली और गाय गंगा भी निकली तो हिमालय से निकली। मित्रों, हमारी जो सभ्यता है, संस्कृति है, सबसे प्राचीन है और इसीलिए हम जो है सुसंस्कृत परिष्कृत व्यक्तित्व वाले कहलाते हैं। हम लोगों के बारे में जब कही जाती है बात कि भाई और लोगों की तो ठीक है, सभ्य बहुत है। सभ्यता और संस्कृति दो अलग अलग चीज़ें हैं। सभ्यता किसी में भी हो सकती है, पढ़ा लिखा कर किसी को भी सभ्य बनाया जा सकता है, पर सुसंस्कृत बनाया जा सकता है उसके संस्कारों को बदल करके, संस्कारों में परिवर्तन ला करके। तो ये बहुत बड़ी बात है। Gayatri वेद माता है, विचार संपन्नता का प्रतीक है। हमारे विचार संपन्न है, हमारे घर में संपन्नता ना हो भले ही, हमारे पास पैसा ना हो भले ही, पर हमारे विचार संपन्न है, विचार सूत्र हैं। Gayatri का मंत्र विचार सूत्र है। Gayatri एक साधना पद्धति है। तो आप पूछते हैं Gayatri क्या है, तो Gayatri की परिभाषा दे रहा हूँ मैं। Gayatri संपन्नता का प्रतीक है, Gayatri विचार सूत्र है, Gayatri साधना पद्धति का नाम है, Gayatri संस्कृति है, Gayatri शास्त्र है और Gayatri हम सब के लिए सद्ज्ञान की अधिष्ठात्री देवी है। Gayatri गुरु मंत्र है, ज्ञान मंत्र है। एकमात्र अनादि मंत्र, गुरु मंत्र एक ही यही है Gayatri, जिसको आप सुनते हुए भी दीक्षा ले सकते हैं। gayatri mantra को सुनकर के आप दीक्षा ले सकते हैं। गुरु व्यक्ति न हो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, पर gayatri mantra में इतनी शक्ति है कि gayatri mantra आपको बिल्कुल गुरु की तरह से पालन करेगा और आपको शिष्य की तरह से दीक्षा देगा। Gayatri मनन करने के कारण, त्राण करने के कारण Gayatri एक प्रकार से बहुत बड़ी शक्ति है। Gayatri केवल रटना नहीं है। लोग क्या समझते हैं, gayatri mantra को रट लिया हमने, gayatri mantra को करते हैं, gayatri mantra हम रिपीट करते हैं कंटिन्यूस, उससे कुछ हो जाएगा। नहीं, उससे कुछ नहीं होगा। gayatri mantra जब तक जीवन में नहीं उतरेगा तब तक कुछ नहीं होगा। gayatri mantra का जीवन में उतरना एक सबसे बड़ी घटना है और जिस दिन वो हो जाती है उस दिन जीवन बदल जाता है। हमारे अस्तित्व में, व्यक्तित्व में घुल जाना मंत्र का अर्थ, ओम भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। बहुत सारे लोग बात करते हैं, देखिए साहब यहाँ gayatri mantra लिखा है, gayatri pariwar वालों से प्रभावित है। gayatri mantra से नहीं होगा। gayatri mantra के अर्थ को, मंत्रार्थ को जब तक हमारे चेतना में और अंतःकरण में जब तक घुलने का मौका नहीं मिलेगा तब तक कुछ नहीं होगा। इसलिए Gayatri भारत का संस्कृति सूत्र है। Gayatri भारत का संस्कृति सूत्र है और इस संस्कृति सूत्र को हमें जीवन में उतारने का प्रयास करना चाहिए। वेद का सार है और वेद का सार अगर ज्ञान लुप्त भी हो जाए, कहीं भी लुप्त हो जाए, परंतु अगर gayatri mantra जिंदा रहे, आपको आपने सुना होगा कि एक बार धरा पे प्रलय आई, जल प्रलय आई। जल प्रलय आने के बाद सारा ज्ञान बह गया, पर gayatri mantra जिंदा रहा। gayatri mantra जिंदा रहने से सारे के सारे वेद फिर से जिंदा कर लिए गए। सारा ज्ञान लुप्त हो गया था तो सारा ज्ञान को फिर से ले लिया गया। gayatri mantra एक प्रकार की एक आप ऐसे कह सकते हैं डी एन ए को बदलने वाली प्रोसेस है और उसके अंदर सब कुछ भरा पड़ा है। gayatri mantra से आप सारा ज्ञान, पूरा वेदों का, हमारे आर्ष ग्रंथों का सारा के सारा बटोर सकते हैं। gayatri mantra प्रकाश का स्रोत है और gayatri mantra हमारे जीवन में विभिन्न रूपों में आता है। पहला है ओंकार। ओंकार जो है वो ध्यान बीज है। ओंकार ध्यान बीज है। अगर आप ओंकार का भी स्मरण करते हैं तो ध्यान बीज है। परमेश्वर का नाम है ध्यान ओंकार। भूर्भुवस्व तीन व्याहतियाँ हैं, तीन इसके आयाम हमारे जीवन में उतरें, चिंतन चरित्र व्यवहार में। भूर भुव स्व, चिंतन चरित्र व्यवहार। तो ये भूलोक, स्वर्गलोक, देवलोक, पाताल लोक, सभी लोकों में जो विस्तार होगा इसका, उसकी वजह से स्थूल सूक्ष्म कारण शरीर हमारे तीनों के तीनों ये पवित्र होंगे। हमारे तीनों शरीरों को पवित्र करने का काम ये तीनों व्याहतियाँ करती हैं। मित्रों, वो अपने तीनों शरीरों का परिष्कार करके हमको सविता में बनाती हैं। अगला है ये तीन, ये तो शुरू शुरू की चीज़ें हैं। उसके बाद है तत्सवितुर्वरेण्यम। तत् यानी वह, दैट वह, सवितुः यानी सविता देवता का तेज, वरेण्यम यानी वरेण्य करने योग्य। हम सड़क से बाहर निकल करके अपनी लड़की के लिए कोई लड़का नहीं ढूंढते कि भाई वो जा रहा है उसको ढूंढ लेते हैं, वही ले लेते हैं, ऐसे नहीं। हम सोच समझ के, खोज खबर करके, पता लगा के अपनी लड़की के लिए, और वो जिसको ढूंढते हैं वो लड़का वास्तव में है कि नहीं ऐसा, उसके बारे में पता लगाते हैं, कई तरह से तहकीकात करते हैं। इसी तरह से वर्ण करने योग्य जो है वो सविता देवता है। सवितुः वरेण्यम, श्रेष्ठ। वरेण्य का मतलब होता है श्रेष्ठ। हमने जब ससुर जी जब पूजा करते हैं अपने दामाद की, आजकल तो कहाँ होती, कुछ नहीं होती। आजकल तो ये लगता है कि ये कौन दुष्ट आ गया मेरे घर में और मेरी लड़की को इसने हरण कर लिया। पर पुराने ज़माने में ससुर और जो दामाद के जो संबंध थे वो ऐसे थे कि ये श्रेष्ठ व्यक्ति मेरे अंदर आया है मेरे घर में, तो मेरे घर को भी सुंदर बना देगा, स्वर्ग जैसा बना देगा, मेरी पत्नी, मेरी बेटी को भी सुख देगा। तो ये जो श्रेष्ठ है, इसका मतलब है निकृष्टता का निष्कासन और श्रेष्ठता का संवर्धन, ये जीवन में आना चाहिए। अगस्त मुनि आर्यों के प्रतीक थे और शंबर जो था वो अनार्यों का प्रतीक था। आर्य यानी श्रेष्ठ, अनार्य यानी निकृष्ट। तो वेदों में कथा है कि परस्पर युद्ध होता था इन दोनों में, और अगस्त मुनि जो थे वो अक्सर श्रेष्ठ होने के कारण विजयी होते थे और वो कई लोगों को बना लेते थे, इससे उनका बदल लेते थे, उनको परिवर्तन कर देते थे। जैसे आज जैसे कई बार धर्म परिवर्तन की बात होती है ना, धर्म परिवर्तन नहीं, संस्कार परिवर्तन, संस्कार परिवर्तन करके उन्होंने कई लोगों को आर्य बनाया। तो मित्रों, कोई ब्रह्मर्षि विश्वामित्र ने फिर सोचा कि दस्युओं का दस्युओं को भी आर्य बनाया जाए। जो कार्य अगस्त कर रहे हैं इस कार्य को और विराट रूप दिया जाए, और विराट रूप देने के लिए दस्युओं को भी आर्य बनाया जाए। तो युद्ध से नहीं, जीवन परिवर्तन के सूत्रों से। जीवन परिवर्तन का सूत्र क्या है? Gayatri, इससे किया जाए। बुरे व्यक्तित्व के यही उपचार है। तो ये ओम भूर्भुवस्व तत्सवितुर्वरेण्यम, सविता देवता का वरेण्य तेज, वर्ण करने योग्य तेज, और उससे हम श्रेष्ठ बने। अगर आप बहुत दिनों से जप कर रहे हैं और कहते हैं साहब हमने तो आप चौबीस चौबीस लाख के चौबीस अनुष्ठान कर डाले, चौबीस चौबीस लाख के चलो दस अनुष्ठान कर डाले, हम तो बहुत जप करते हैं, बहुत जप, श्रेष्ठ बने क्या? श्रेष्ठता आई क्या जीवन में? क्या आपके जीवन में वो वो चीज़ देखने को मिल सकती है जो एक श्रेष्ठ मनुष्य में मिलती है? नहीं मिली तो कोई फ़ायदा नहीं। अगला है मित्रों, भर्गो देवस्य धीमहि। मैं gayatri mantra के ही विग्रह विभिन्न हिस्से बता रहा हूँ। भर्गो देवस्य धीमहि का मतलब है तेजस्विता को धारण करना। तेजस्विता को धारण करके अपने जीवन को श्रेष्ठता के माध्यम से तेजस्वी बनाना। हम यदि तेजस्वी बनाने की कोशिश करेंगे तो ब्रह्म तेज को ही धारण कर पाते हैं और अन्याय का प्रतिरोध करने की हमारे अंदर शक्ति आ जाएगी। हम अन्याय से लड़ सकेंगे, अनीति का प्रतिरोध कर सकेंगे। परमेश्वर का तेज हमें एक जब हम धारण करते हैं तो निर्भीक बनाता है, साहसी बनाता है। कोई भी चीज़ आ जाए हमारे सामने, हम कभी भी उससे डरेंगे नहीं। कोई भी आ जाए, बड़ी से बड़े संकट आ जाएं, हम निर्भीक बने रहेंगे अगर हमने गलत काम नहीं किया है तो। ये हमें साहसी बनाता है। तीसरा है धियो यो न प्रचोदयात्। धियो यो न प्रचोदयात् का मतलब है सामूहिकता। हम सब साथ साथ चलें, हम सब मिलकर के चलें। gayatri mantra में अहंकार को कोई स्थान नहीं है। धियो यो न, न यानी हमारी बुद्धि को, उन्होंने मेरी बुद्धि नहीं लिखा कि मेरी बुद्धि को सन्मार्ग की ओर ले जाओ बाकी सबकी रहने दो। नहीं, हम सबकी बुद्धि को सन्मार्ग की ओर प्रेरित करें। जब सबकी बुद्धि सन्मार्ग की ओर चलेगी श्रेष्ठतम चिंतन होगा। तो ये जो सामूहिकता की मानसिकता पैदा की, ये gayatri mantra ने पैदा की। धियो यो न प्रचोदयात्, अग्नि नय सुपथा राय, जो हमारे वेदों की ऋचाएँ हैं वो बताती हैं हमें। ये एक प्रकार से राष्ट्र आराधन का सूत्र है। पूरे विश्व को पूरे विश्व को कैसा होना चाहिए? गायत्रीमय होना चाहिए। पूरे भारत को कैसा होना चाहिए? गायत्रीमय होना चाहिए। आज पूरे भारत की यात्रा जो चल रही है वो किस दिशा में चल रही है? गायत्रीमय बनने की, यज्ञमय बनने की और गायत्रीमय बनने की। आज आप जब सब जो देख रहे हैं पूरा के पूरा जो समुच्चय चल रहा है, आज की राजनीति जिस दिशा में चल रही है और आज के जो पूरा क्रम चल रहा है वो सारा उसी दिशा में जा रहा है। आने वाले दस पंद्रह वर्षों में आप देखना मित्रों, gayatri घर घर में संव्याप्त होगी, घर घर में फैलेगी और उससे उस राष्ट्र की आराधना से, उस राष्ट्र की राष्ट्र की उस आराधना से हम अपने इस भारतवर्ष को पुनः जगतगुरु बना सकेंगे। पुनः हमारा देश जगतगुरु बनेगा, केवल एक ही वजह से कि हमारे घर घर में gayatri है। मंत्र से नहीं, gayatri शक्ति से। gayatri को शक्ति समझिए, संस्कृति सूत्र समझिए, ज्ञान का सूत्र समझिए, तब जाके समझ में आएगा। नहीं तो क्या होता है, हमारी पुरानी सोच है, हम कर्मकांडी हैं, हम शुद्ध उच्चारण करते हैं कि नहीं मालूम नहीं, परंतु हम gayatri mantra जपते हैं। नहीं, gayatri mantra से कोई मतलब नहीं मित्रों। gayatri mantra को के तत्वदर्शन को जब तक जीवन में नहीं उतारेंगे तब तक कोई फायदा नहीं। इसलिए जैसे गांधी जी का चरखा था और वो सूत्र बन गया, गांधी का चरखा आज़ादी का एक प्रतीक बन गया, उसी तरह से गुरुदेव का gayatri mantra जो है वो मित्रों एक प्रतीक बन गया है कि ये नवयुग का एक प्रकार से लाने का आधार बनेगा, नवयुग को लाने का आधार बनेगा। नया युग आएगा, जमाना आएगा, तो इसी के माध्यम से आएगा, gayatri के माध्यम से। क्रांतिकारियों ने इसी चीज़ को इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद के माध्यम से दिया था। परम पूज्य गुरुदेव ने इसको gayatri mantra के माध्यम से दिया है। मेरे को एक सूत्र, मेरे को एक प्रसंग याद है जिसमें आ, स्वामी श्री अरविंद ने एक लिखा है एक किताब में, आ, विश्व का, इस बदलते विश्व में भारत का पुनर्जीवन। उसमें उन्होंने लिखा है कि उन्नीस सौ नौ उन्नीस सौ दस के आसपास वो पांडिचेरी आए थे। उन्होंने लिखा था कि अभी इस समय वंदे मातरम वो सूत्र है और इनकलाब जिंदाबाद की बात भी क्रांतिकारी करते हैं, पर अब उस मंत्र के आने का समय आ गया है जिसको लेकर के एक महापुरुष आ रहा है और वो आएगा तो देखते देखते पूरा भारत बदल जाएगा, पूरा विश्व बदल जाएगा और पूरे विश्व में वो क्रांतिकारी परिवर्तन होगा। तो मतलब gayatri को आप केवल ये मत मानिए कि gayatri माता की मूर्ति हमारे पास है, gayatri माता का चित्र हमारे पास है, ये मत मानिए। gayatri शक्ति है, आद्य शक्ति है, gayatri युग शक्ति है, राष्ट्र शक्ति है। एवं वयम राष्ट्र जागृयाम पुरोहिता, ये गुरुदेव ने दिया हमको। पुरोहित का अर्थ है कि वो पुरोहित जो आ, आगे बढ़े, जो आगे बढ़ के कहे हम जैसा चल रहे हैं वैसा चलो तुम सब।
पुरो यानी आगे, तो हम आगे चलने का नाम लें। gayatri साधना के जो तीन तीन जो अंग हैं वो हैं व्यक्ति निर्माण, परिवार निर्माण, समाज निर्माण। मैं बिल्कुल मिशन से जोड़ के कह रहा हूँ सारी बातें, कहीं भी मेरी चीज़ों में वो शास्त्रोक्त बातें नहीं है। व्यक्ति निर्माण, परिवार निर्माण, समाज निर्माण। व्यक्ति निर्माण तत्सवितुर्वरेण्यम से, भर्गो देवस्य धीमहि से परिवार निर्माण, धियो यो न प्रचोदयात् से समाज निर्माण, समूह निर्माण, भारत निर्माण, विश्व निर्माण, सारे विश्व का नवनिर्माण gayatri mantra से ही होगा। इनका तीनों इन तीन निर्माणों के माध्यम से परिवर्तन आएगा। छोटी शुरुआत बड़ा परिणाम। छोटी शुरुआत, छोटा सा है इतना सा मंत्र, ज़्यादा बड़ा मंत्र नहीं है। हमारे विश्वामित्र को भी कई वर्ष लगे। विश्वामित्र को जब gayatri mantra से मैं बनाना हुआ तो कई वर्ष लगे, संघर्ष करना पड़ा। उनके जो पूर्वजों, जो हमारे भगीरथ की कई पीढ़ियाँ खप गईं, तब जा कर के गंगा आई। भगीरथ जो थे उनका सबसे बड़ा काम ये था कि वो गंगा को धरती पर लाने का काम कर रहे थे। चालीस पीढ़ियाँ निकल गईं तब जा कर के ये गंगा आई। इसी तरह से विश्वामित्र को भी बहुत संघर्ष करना पड़ा। क्या क्या करना पड़ा मित्रों? उनको काम वासना से लड़ना पड़ा, उनको क्रोध से लड़ना पड़ा, उनको लोभ से लड़ना पड़ा, उनको मोह से लड़ना पड़ा, उनको अहंकार से लड़ना पड़ा। इन सब से लड़ाई करके पर निरंतर वो संघर्ष करते रहे। विश्वामित्र एक परंपरा है, एक विश्वामित्र नहीं हुए होंगे, हो सकता है कि कई विश्वामित्र हुए हों, तब जाकर के एक अंतिम विश्वामित्र स्थापित हुए हों, परंतु परम पूज्य गुरुदेव उस विश्वामित्र के स्वरूप के रूप में हमारे बीच में आए हैं। ये हमारा बहुत बड़ा सौभाग्य है कि उस विश्वामित्र के रूप में इसने इस परंपरा को स्थापित किया। समस्या का दीर्घकालीन समाधान है gayatri mantra. जीवन शैली को सुधारने का मंत्र है gayatri. श्रेष्ठता से का वर्ण करना, प्राणों को तारने का प्रयास करना और प्राणों का परिशोधन करना। आज सबसे बड़ा प्रदूषण जो है वह प्राणों में है, और प्राणों के प्रदूषण से जितनी बीमारियां हैं, जितने मानसिक रोग हैं, जितनी लड़ाइयां हैं, आज ये प्राणों का प्रदूषण तो ही है जो जो आतंकवादी बनाता है, जो जिहादी बनाता है, आईसिस का अंग, अंग बनाता है। प्राणों का प्रदूषण, प्राणों का प्रदूषण से अगर तारना है तो एक ही तरीका है, gayatri mantra. और gayatri mantra का सामूहिक उच्चारण, gayatri mantra के जगह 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 जनरेटर की तरह से सब जगह फैल जाए, इस तरह से प्रयास करना है हमको। और जो तीसरा चरण है धियो न प्रचोदयात्, वो आध्यात्मिक बोध कराता है हमें कि हम क्या हैं। हम सब मिलकर के एक शक्ति हैं, हम सब मिलकर के एक सांस्कृतिक शक्ति हैं। जीवन शैली, प्राणों का परिशोधन और आध्यात्मिक बोध, ये हम लोगों के लिए भगवान दे गए हैं। और हमें भगवान का एक सूत्र याद रखना चाहिए, आत्मा ही आत्मनो बंधु आत्मे रिपु आत्मना। मन का मन ही मित्र है, मन का मन ही शत्रु है। उद्धरेद आत्मना आत्मानम नात्मानम अवसादेत। अपने आप को कभी भी उस अवसाद में मत जाने दो। आप क्या करो, सबसे पहले अपने gayatri mantra के माध्यम से अपनी बुद्धि को प्रज्ञा में बदलो। बुद्धि को प्रज्ञा में बदलना, कन्वर्जन सबसे बड़ा काम है। बुद्धि को प्रज्ञा में बदलना। बुद्धि क्या है, ये तो कई तरह के कुचक्र रचती है, षड्यंत्र रचती है। आप देखिए, अभी चुनाव चला पिछले तीन महीने, मेरे मन में बार बार आता था कब के कब कब ख़त्म होगा, कब ख़त्म। अरे किसी को भी इलेक्ट कर दो भाई, किसी को भी, किसी को भी चुनाव में चुनाव में घोषित कर दो। पर वो चुनाव में जो घोषित होने के पहले, जिसका सबको मालूम था, उसके पहले कितनी गालियाँ एक दूसरे को दी हैं, कितने गलत गलत वाक्य एक दूसरे से कहे हैं, कितने उनके षड्यंत्र रचे गए हैं। बुद्धि का षड्यंत्र है, बुद्धि का षड्यंत्र। बुद्धि जब तक प्रज्ञा में नहीं बदलेगी तब तक वास्तव में भाव संशुद्धि नहीं होगी। भाव संशुद्धि हो और बुद्धि का बोध हो कि हम क्या हैं। भगवान ने, अगर आप देखें तो भगवान मनु ने एक बात कही है, मनुर्भव, मनुष्य बनो। यानी तुम अभी क्या हो, जानवर हो, जानवर से मनुष्य बनो, मनुर्भव, मनुष्य बनो। मनुष्यता को उपहार पूज्यवर का कि gayatri कर्मकांड नहीं है, भाव चेतना है, भाव चेतना। और इसी जो हमारी दुर्गति हुई है देश की, इसी वजह से हुई है। देश की गुलामी भी इसी इसी वजह से आई थी मित्रों। अगर आप देखें तो भारत का सतयुग बहुत बड़ा विलक्षण था। द्वापर युग, त्रेता युग, त्रेता युग श्री कृष्ण लाए, द्वापर राम लाए, श्री राम लाए, और उसके बाद देखें तो कलयुग जब आया तो कलयुग का आगमन से लेके अब तक का इतिहास पूरा देखें तो आपको लगेगा दुर्गति जो आई हमारी, इसमें हम गुलाम भी हुए और हमने लालची भी बने, हमने देशद्रोही द्रोही द्रोही भी बने, भ्रष्टाचार भी किया और भ्रष्टाचार आकंठ डूब गए हम लोग पूरे। अभी भी है, अभी भी है, पर अभी हमारे पास दवा है, औषधि है, मेडिसिन है। उस मेडिसिन का नाम है gayatri mantra. gayatri mantra हम लोग सब मिलकर के उस gayatri mantra के माध्यम से हम कर सकते हैं, उपचार कर सकते हैं। कब होगा? विवेकानंद से किसी ने पूछा देश कब आज़ाद होगा? उन्नीस सौ दो में पूछा। उन्नीस सौ दो में उन्होंने कहा मेरे मरने के, मैं शरीर छोड़ने वाला हूँ, पैंतालीस साल बाद शायद देश आज़ाद हो जाएगा। तो क्या देश आज़ाद होने के साथ सब कुछ हो जाएगा? ठीक। बोले नहीं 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 नहीं, देश आज़ाद होगा उसके बाद सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि इसके बाद एक सिद्ध पुरुष का आगमन होगा, इसी के साथ एक सिद्ध पुरुष का आगमन होगा और वो सिद्ध पुरुष जो हैं व्यक्तित्व बनाएंगे, व्यक्तित्वों का निर्माण करेंगे। मित्रों, व्यक्तित्वों का निर्माण, gayatri pariwar का निर्माण देश की आज़ादी के बाद तेज़ी से हुआ है। जब अखंड ज्योति घर घर पहुंची है तब जाकर के देश की आज़ादी के लिए आज़ादी के बाद की जो प्रक्रिया चालू हुई। इसलिए ये मान करके चलिए कि विवेकानंद जो कह रहे थे कश्मीर समस्या पैदा ही नहीं होती। हमारे देश में विभिन्न प्रकार के पार्टीशन के बाद जो समस्या पैदा हुई ये भी नहीं होती, कुछ भी नहीं होता। अगर राजनीतिक होते तो कुछ नहीं होता। राजनीतिज्ञों ने ही सब परेशानियां पैदा की हैं। इसलिए मित्रों, अब अब हमें आध्यात्मिक क्रांति की ज़रूरत है। और ये आध्यात्मिक क्रांति कैसे आएगी? सुपात्रों के निर्माण हो गया। सुपात्र साधक व्यक्तित्व जब आगे आएंगे ढेर सारे, तब जाकर के निर्माण होगा देश का नवनिर्माण। दंगा फसादी भ्रष्टाचारी लोगों से कैसे बनेगा देश? इनसे नहीं बनेगा। इनसे तो आपको बहुत ज़्यादा दुख मिलने वाला आने वाले दिनों में। लोग पूछते हैं कब बदलेगा, कब बदलेगा ज़माना? तो गुरुदेव ने कहा इक्कीसवीं सदी उज्जवल भविष्य। तो गुरुदेव कह गए इक्कीसवीं सदी उज्जवल भविष्य, तो इक्कीसवीं सदी आ गई। अब आ गई तो थोड़ा वेट करो, सुपात्र बनो, साधक बनो और काम करो, Gayatri का नाम लो। Gayatri का केवल नाम लेने से नहीं, मतलब Gayatri को जीवन में उतारने का काम करो। हमें विश्व स्तर पर प्रयास करना पड़ेगा। आज विश्व प्रदूषण जो है वो मानसिक विकृतियों का युग है और हमको इसीलिए मनुष्य बनना ज़रूरी है और पशुता और बर्बरता को छोड़ना ज़रूरी है। अगर आपको एक तथ्य बता दूं कि तेज़ी से पूरे भारत में और पूरे विश्व में मांसाहारी लोग शाकाहारी बनते चले जा रहे हैं। मांसाहार शाकाहार में बदल रहा है, क्योंकि लोगों को लग रहा है कि मांसाहार हमारे लिए नहीं है, हम केवल शाकाहारी बनेंगे। शाकाहारी जैसे बनेंगे आदमी धीरे धीरे तो वो सात्विक बनेंगे, सात्विक बनेंगे तो वो सतोगुणी के रूप में वो अपने जीवन में Gayatri को उतारेंगे, और Gayatri को उतारेंगे तो Gayatri के माध्यम से उनका जीवन बदलता चला जाएगा। इसलिए Gayatri जयंती को एक साधारण पर्व मत मानना आप, इसको एक दिव्यता का पर्व मानना, दिव्यता को लाने का पर्व, पवित्रता को लाने का पर्व। हमारे आदरणीय संत मुनि ऋषि जितने भी हैं, इन सबको हम देख लें तो इनकी संख्या करीब करीब एक डेढ़ डेढ़ दस दस बारह करोड़ होती है, जितने भी भारत में साधु संत हैं उनकी। पर इन संतों में एक में भी किसी में भी भगीरथ का गुण नहीं है और विश्वामित्र का गुण नहीं है, एक में भी, किसी में भी। धन का संचय और लोगों को लूटना, लोगों को प्रवचन सुनाना, जबरदस्ती प्रवचन सुना सुना के उन्होंने बुरी तरह से एक परिस्थिति जड़ता की बना दी है। हमें क्या करना है? ये आदमी के ब्रह्म वर्चस्व को जगाना, जीवन का रूपांतरण करना है। जीवन का रूपांतरण तभी होगा जब व्यक्ति सदाचारी बनेगा, सदा आचरण में परिवर्तन लाएगा। मित्रों, हमारे जो आदरणीय विश्वामित्र थे, उन्होंने मेनका का आक्रमण सहा, उन्होंने त्रिशंकु का जो प्रकरण था वो सहा, काम का सहा, क्रोध का सहा, लोभ का सहा, जिसको जी जी ने आपको सुनाया, अहम का सुना, लड़ा। तब तब वो लड़ कर के पराजित करके उन्होंने ये जाना कि ब्रह्म तेज का रहस्य जानना पड़ेगा। दिग्बलम क्षत्रिय बलम ब्रह्म तेजो बलम बलम, ब्रह्म तेज का बल ही सबसे बड़ा बल है। तब gayatri mantra का आविष्कार हुआ और तब gayatri mantra आया। इसलिए gayatri mantra की महत्ता को आप इस, इस रूप में समझना कि ये बड़े विराट रूप में आई है, और ये जो आई है ये केवल भारत में ही आई है। ये gayatri mantra की चेतना किसी किन्हीं किन्हीं रूपों में, छोटे छोटे रूप में सभी देशों में है, विद्यमान है, पहुंची है, भारत से भी पहुंची है, भारतीय संस्कृति से भी पहुंची है। पर सबसे बड़ी जरूरी चीज़ है इसको समझना कि डिवाइन लाइफ की शक्ति है gayatri, और हमको इसको आत्मसात करना पड़ेगा, हमको विश्व का मित्र बनना पड़ेगा। विश्वरथ से विश्वामित्र बने। देखिए दो राजा थे, दोनों के दोनों राजा, दोनों के दोनों क्षत्रिय, विश्वरथ क्षत्रिय ब्राह्मण बने, विश्वामित्र बने, विश्वरथ से विश्वामित्र बने। और हमारे भगीरथ, भगीरथ राजा थे, महाराज भगवान राम के कुल में पैदा हुए थे, इक्ष्वाकु वंश में, करीब करीब चालीस पीढ़ी पहले। पर कल लड़ते रहे, हर पीढ़ी दर पीढ़ी, पीढ़ी दर पीढ़ी, हर एक ने संघर्ष किया। क्यों? वो जो उनके पूर्वजों पे जो श्राप लगा था, पूर्वज कितने होते हैं? चालीस साठ लाख होते हैं सगर पुत्र, साठ लाख नहीं होंगे, साठ लाख उनकी प्रजा तो होगी कम से कम। साठ लाख प्रजा के साथ साथ जो धीरे धीरे अभिशाप जाता रहा, श्राप बरसता रहा, तो गंगा गंगा का लाना जरूरी था, गंगा को लाना जरूरी था। तो फिर गंगा के लिए अब भगीरथ तपे, भगीरथ तपे, तब जाकर के इतना बड़ा काम हुआ कि gayatri दो क्षत्रियों के माध्यम से, दो ब्राह्मणों के माध्यम से, मैं कहता हूँ क्षत्रिय जो ब्राह्मण बन गए उनके माध्यम से क्षुद्र कामनाओं से दूर रह करके उन्होंने साधना की। और इन्होंने मित्रों, इनकी इनकी इन दो के श्राप लगे हुए gayatri पे, इन दो के श्राप लगे हुए, एक ब्रह्मा का भी श्राप लगा हुआ है। ब्रह्मा का श्राप कैसे निकलेगा? ब्रह्मा का श्राप निकलेगा मित्रों शाप विमोचन करने से। इसलिए हम लोग बोलते हैं ब्रह्म वशिष्ठ ब्रह्म वशिष्ठ विश्वामित्राय शाप विमुक्तो भव। जब gayatri साधना चालू करो तो ब्रह्म वशिष्ठ विश्वामित्राय शाप विमुक्तो भव बोला, इतना बोला बस। इसके बाद आप ब्रह्म परायण आचरण करेंगे, आप विश्वामित्र के बताए आचरण करेंगे, आप वो वाला आचरण करेंगे जो कि आपके लिए वशिष्ठ का बनाया हुआ। वशिष्ठ यानी विशिष्ट, विश्व विश्वरथ यानी विश्व, विश्वामित्र यानी विश्व विश्व के मित्र। तो मित्रों ये जो gayatri का जो शाप है वो है ये कि जब तक आपका चिंतन नहीं बदलेगा, gayatri का के माध्यम से जब आपका चरित्र नहीं बदलेगा, जब तक आपका व्यवहार नहीं बदलेगा, चिंतन कैसे बदलेगा? वेद ज्ञान, चिंतन में वेद का ज्ञान आए, चरित्र में विश्वामित्र की तरह से निर्मलता आए। वो आदमी आदमी रुका नहीं, आदमी चुप नहीं हुआ, वो लड़ता रहा लड़ता रहा अपनी कमजोरियों से, दुर्बलताओं से। कहाँ नहीं आ रही हैं, कहाँ नहीं आ रही हैं, हर जगह कर दुर्बलताएं हैं, कमजोरियाँ कमजोरियाँ हैं, पर चरित्र की कमजोरियों से, दुर्बलताओं से लड़ता रहा लड़ता रहा। और एक विश्वामित्र का जीवन हमें बताता है कि वास्तव में एक सही अर्थों में जीवन कैसा होना चाहिए, संघर्ष का जीवन। आप प्रबलता से लड़िए, लड़ करके प्राप्त करिए। ये तो चिंतन, आचरण, जीवन, भावनाएं जब सुधरेंगे, सद्गुण अवतरित होंगे तो gayatri अवतरित हो जाएगी। आप लोग बार बार कहते हैं gayatri का अवतरण, gayatri का अवतरण, gayatri का अवतरण मतलब सद्गुणों का अवतरण हमारे जीवन में, हमारे आचरण में, व्यवहार में, हमारे सोच सोच में। आप सत साहित्य जब पढ़ेंगे, स्वाध्याय जब करेंगे, जब उसको जीवन में उतारेंगे, तब आपके जीवन में gayatri आएगी। गंगा जो है मित्रों राष्ट्रीयता की धुरी है। मैं अभी तक तो gayatri के बारे में बोल रहा था इतना। गंगा हमारे जीवन में राष्ट्रीयता की धुरी है। राष्ट्रीयता की धुरी इसलिए कि गंगा ही एक प्रकार से प्रकारांतर से पूरे भारत का प्रेरणा स्रोत है। गंगा और हिमालय दो हमारे पावर हाउस हैं, स्पिरिचुअल पावर हाउस। और gayatri साधकों की तरह आज गंगा साधकों की भी ज़रूरत है। वास्तव में gayatri साधकों की ज़रूरत जितनी ज़्यादा है, उससे भी ज़्यादा ज़रूरत है गंगा साधकों की। ऐसे गंगा साधक जो gayatri का जप करते हों और साधक बन करके जिन्होंने अपने चिंतन, चरित्र और व्यवहार को बदला हो, ऐसे लोग। ये तो सरकारी मशीनरी लग जाएगी, बहुत सारी मशीनें लग जाएंगी, उनसे भी गंगा साफ हो जाएगी। उस गंगा को साफ नहीं करना है, हमें सूक्ष्म गंगा को, कारण गंगा को, इसको साफ करना है। और जब ये साफ होगी तो गंगा देखते देखते मित्रों सारे भारत का और सारे विश्व का कल्याण कर देगी। हमें समृद्धि का प्रतीक है गंगा। मैंने आपको इतनी सारी गुण बताए, सबके सब पूरे, वो सब गुण तब आएंगे जब समृद्धि भी आएगी साथ में। तो वंदे मातरम हम गाते हैं, वंदे मातरम सुजलाम सफलाम मलयज शीतलाम। ये जो है हमारे देश का, हमारे हमारा देश जो है हमारे महापुरुषों की निगाह में माँ था। श्री अरविंद ने कल्पना की कि माँ है मेरे लिए, भारतवर्ष माँ है। उसका जो ऊपर का हिस्सा है वो मुकुट है, हिमालय। बायां कंधा जो है, दायां कंधा जो है, ये दायां कंधा जो है पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है, जो अब पाकिस्तान बन गया, हमारे देश का वो वाला हिस्सा था जो ईरान तक चला गया था। और पूरा का पूरा देश हमारा विराट देश। बायां कंधा जो है ये कंबोडिया तक, कंपूचिया तक चला गया था, वियतनाम तक चला गया था, वो वाला। मेरे मेरे देश की परिकल्पना मेरे दिमाग में जब आती है तो ये आती है। वो कहते हैं विंध्याचल और सतपुड़ा या हमारे यज्ञोपवीत के रूप में और कटिबंध के क, क, यहाँ का जो कमरबंद होता है उसके रूप में है। और दोनों पैरों को पखारने वाली गंगा है, दोनों पैरों को पखारने वाला समुद्र है। ऐसा देश भी विश्व में ढूंढो तो नहीं मिलेगा जिसके तीनों तरफ से पानी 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 पानी, तीनों तरफ से समुद्र पखारता है जिसको, वो एकमात्र भारतवर्ष में। मित्रों, मुझे कई बार लोग पूछते हैं कि भाई साहब इस साल तो आप, इस बार तो आप जन्म ले लिए, अगर आपको ये अधिकार दिया जाए कि अगला जन्म आप कहाँ लेंगे, तो मैंने कहा मेरे पास तो नहीं अधिकार होगा, परंतु अगर मान लो मेरे से पूछा जाए, भगवान पूछें कि कहाँ जन्म लोगे, अमेरिका में कि कहाँ जन्म लोगे, तो मैं कहूँगा बार बार जितनी बार जन्म होगा भारत में जन्म लूँगा, क्योंकि भारत जैसा पावन देश, पवित्र देश कोई नहीं है। जिस देश को चारों तरफ से देवी शक्तियों का सहारा है और देवता ही देवता, देवता ही देवता, कण कण में, भूमि में, रज रज में देवता हैं। मित्रों, Gayatri गंगा ही हमें दोनों को, Gayatri में भी प्रदूषण संव्याप्त है। Gayatri के नाम पे लोग पैसे बना रहे हैं, बहुत सारा पैसा लूट रहे हैं। हमारे Gayatri शक्तिपीठ पाँच हज़ार से ज़्यादा हैं, पर सब के सब पवित्र नहीं हैं। सब कहीं ना कहीं कोई ना कोई गड़बड़ियाँ हैं, तो उन गड़बड़ियों को मुक्त करना है। इसी तरह से गंगा को भी प्रदूषण मुक्त करना है। प्रदूषण मुक्त करेंगे तो गंगा Gayatri और गंगा से हम सभी शाप विमुक्त होते चले जाएंगे। हमारे ऊपर शाप लगा हुआ है तीनों का, इन तीनों शापों को हमको निकालना है। गंगा ही हमारे कषाय कलमशों को जो हमारे ऊपर चढ़े हुए हैं उनसे निकालेगी, और जागरूकता जो हमारी हो होगी कि हमें गंगा को कैसे शुद्ध रखना है, इसके माध्यम से। देखो, आप ये देखिए कि जितने लोग आते हैं, अब सोमवती अमावस्या आई तो हमारे यहाँ करीब करीब सत्तर पिचहत्तर लाख सत्तर पिचहत्तर लाख लोग आए थे, पिचहत्तर लाख लोग आए। पूरी गंगा के ऊपर एक बलात्कार कर बैठे पूरा पूरा, सारी प्लास्टिक, सब गंदगी, सब चीज़ फेंक के चले गए। मैं एक बार कार से जा रहा था तो मैंने पुल के ऊपर देखा एक सज्जन खड़े हैं अपनी गाड़ी रोक करके, और प्लास्टिक से न जाने कितने पूर्वजों की अस्थियाँ वस्थियाँ आई होंगी अमेरिका से कहीं से, तो वो नीचे बहा रहे हैं। और उसके बाद उन्होंने वो प्लास्टिक की थैली भी डाल दी जो उनके हाथ में बोझ के रूप में थी, जो वहाँ विदेश से आई थी, वो भी डाल दी उन्होंने। मैंने गाड़ी से उतर कर उनसे पूछा, मैंने कहा ये आपने क्या किया? तो बोले कौन पंडों के चक्कर में पड़े? तो मैंने कहा आप shantikunj आ जाते हैं, आपका बहुत बढ़िया ढंग से विधि विधान से हो जाता है कर्मकांड, आपने क्या ये क्या ये क्या किया? गंगा को गंदा भी कर दिया और पूर्वजों की भी गाली ले ली और गंगा की भी गाली ले ली, और गंगा की भी डांट पड़ेगी, गंगा का भी शाप लगेगा आपके ऊपर, ये क्या किया आपने? मित्रों, ये बात आप में से हम सबको सुनानी पड़ेगी उन लोगों को जो गंगा को गंदा कर रहे हैं। गंगा को जो आके गंदा करें उनको साफ करने के लिए हमें ही प्रेरणा देना पड़ेगी, हमें बड़े विराट स्तर पर प्रयास करना पड़ेगा। हम लोग एक अभियान चला रहे हैं, हमारे आदरणीय दुबे जी हमारे साथ लगे हुए हैं इस काम में, अभियान में पूरा पूरा एक, एक पूरा Gayatri Pariwar का पूरा सेक्शन लगा हुआ है पूरा पूरा इसी में कि हम गंगा को निर्मल बनाकर रहेंगे, अविरल बना के रहेंगे, बहती हुई बना के रहेंगे किसी भी हालत में। कब तक? वंदनीय माता जी की जन्म शताब्दी दो हज़ार छब्बीस तक हम इसको निर्मल बना के रहेंगे।
गृहे गृहे gayatri, गृहे गृहे गंगा, घर गृह गृह यज्ञ। यज्ञीय जीवन जीने की जब वृत्ति आ जाएगी तो आदमी अपने आप निर्मल हो जाएगा और ये देखते देखते परिवर्तन दिखाई पड़ने लगेगा। हम सबको मिलजुल करके प्रयास करना पड़ेगा कि हम कैसे इस प्रक्रिया में हमारी भागीदारी हो। आपको जब मिले कोई मार्गदर्शन दीजिए ना उसको, आप उसको बताइए, वो नहीं बुरा नहीं मानेगा। अगर आप उसको सही ढंग से समझाएंगे तो बुरा नहीं मानेगा। भाई साहब हम gayatri pariwar के हैं, हम गंगा की शुद्धि के लिए काम करते हैं, गंगा को निर्मल बनाने का काम करते हैं, आप गंगा को गंदा करने का काम करते हैं। आपने यहीं बिठा दिया लड़के को, अपने छोटे लड़के को यहाँ, ये ये यहाँ क्यों बिठा दिया आपने इसको करने के लिए, मल मल विसर्जन करने के लिए यहाँ क्यों बिठा दिया? आप गंगा को नहीं मानते, गंगा को पवित्र नहीं मानते। गंगा ही नहीं मित्रों, जितने भी जल के स्रोत हैं, आप छो, आपका छोटा बच्चा कभी आपके साथ चल रहा हो और आप पूछेंगे बेटा ये पानी क्या है सामने, तो कहेगा गंगा जी। हर एक के बच्चे के दिमाग में एक ही चीज़ बैठी हुई है, गंगा जी। जो पानी है तो गंगा जी है। तो वास्तव में सारे पानी के स्रोत गंगा जी में जाके मिलते हैं। और अगर गंगा को पवित्र करना है तो गंगा के हर स्रोत को पवित्र करना पड़ेगा। बावन नदियाँ इसमें आके मिलती हैं, इसमें से एक नदी ऊपर से नेपाल से आती हैं, पाँच छः नदियाँ आती हैं, कोसी भी आती है, सब आती है, पर एक नदी पे हमने काम किया है, बागमती पे काम किया हमने। और बागमती नदी वो है जो आ, हमारे आ, पशुपतिनाथ मंदिर से होती हुई निकलती है और उस पर बड़े विराट स्तर पे काम किया हम लोगों ने। और अभी भी हम करेंगे और भी करेंगे, क्योंकि हमको तो गंगा की हर ट्रिब्यूटरी को पवित्र करना है, हर ट्रिब्यूटरी को पवित्र करना है, हर को। तो ये गंगा दशहरा का मतलब ये है मनाने का कि हम हर चीज़ को पवित्र बना दें, हर चीज़ को शुद्ध बना दें, निर्मल बना दें। अगर हमने ये कर दिया मित्रों तो देखते देखते पवित्रता, प्रखरता, निर्मलता सब चिंतन में आ जाएगी। इससे संवेदनशीलता आएगी, तेजस्विता आएगी, त्यागवृत्ति आएगी, सहगमन आएगा साथ साथ चलने का। और इसकी इसकी वजह से सारी जाति परंपरा, प्रथा परंपरा, सम संप्रदायवाद सब निपट मिट जाएगा। यहाँ तक कि हर मुस्लिम अपनी गंगा को पवित्र बनाने में लगा रहेगा, हर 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 छोटा वर्ग का व्यक्ति वही गंगा को पवित्र बनाने में लगेगा, क्योंकि गंगा हमारे लिए बहुत शक्ति का स्रोत है और gayatri हमारे लिए पवित्रता का स्रोत है। अगर आने वाले दिनों में आपको मस्जिदों में gayatri mantra का उच्चारण होता हुआ मिले, आने वाले दिनों में गंगा में आपको खड़े होकर के मुस्लिम लोग आचमन देते हुए मिले, सभी संप्रदायों के लोग आपको मिले, तो आप ये मान लेना परिवर्तन चालू हो चुका है। और ये जब तक चरम स्थिति में नहीं पहुंचेगा तब तक चलता रहेगा। और चरम स्थिति कब आएगी? ज़्यादा नहीं। आप में से किसी को डाउट तो नहीं है कि हम जिंदा नहीं रहेंगे तब तक? ऐसा तो नहीं है ना भाई? मुझे तो नहीं शक, पर आपको डाउट नहीं होना चाहिए किसी को। हमें गंगा को पवित्र देखना है, निर्मल देखना है, और हमें gayatri को घर घर में देखना है, यज्ञ को घर घर में देखना है, और इसके लिए अपनी ओर से प्रयास करना है, अपना श्रम लगाना है, प्रयत्न करना है। खूब खूब मंगल कामनाएं, खूब खूब गुरुदेव माता जी के आशीर्वाद। आज एक बात और है भाई, आज हम दोनों की शादी के अड़तालीस साल पूरे हो रहे हैं।
तिथि के हिसाब से तिथि के हिसाब से आज हम दोनों की शादी की सालगिरह है। तीन जून उन्नीस सौ इकहत्तर को हमारी शादी हुई थी। गुरुदेव ने ना ना मालूम क्या सोच कर के एक डॉक्टर को एक इतनी सात्विक स्त्री के साथ बांध दिया, परंतु <laughs> अपनी बेटी के साथ। और उसके बाद जब बांधा तो हम दोनों ने मिलकर इस यात्रा को आगे बढ़ाया है और हम आप लोगों की उम्मीदों पे पूरा खरा उतरने की कोशिश करेंगे। खूब खूब मंगल कामना।
बोलिए परम पूज्य सदगुरुदेव की। ये मैं इस स्मरण को भूल गया था, श्रद्धेय को प्रणाम करता हूँ कि ये चौथा आयाम और जुड़ा है। और मैं हमारे बीच में उधर दुबे जी झांक रहे हैं बगल से, मैं उनसे निवेदन करता हूँ कृपया इधर आएँ। भगवती गंगा की गंगा जली रखी, उसको श्रद्धेय डॉक्टर साहब और जी जी के सामने रखें और वो माला रखें, दोनों लेके आइए। आज उनके विवाह दिवस पर भगवती गंगा का स्मरण हम सब लोग करते हैं। माँ गंगा जली का पूजन करेंगे, माँ गंगा को पुष्प आहार अर्पित करेंगे और यही पुष्प आहार परस्पर अर्पण है, ऐसा हम मानते हैं कि श्रद्धेय डॉक्टर साहब की ओर से जीजी को और जीजी की ओर से श्रद्धेय डॉक्टर साहब को ये विशेष पुष्पों का उपहार प्रेषित किया जा रहा है। माँ भगवती गंगा का स्मरण करें। ओम विष्णुपादाब्ज संभूते गंगे त्रिपथगामिनी धर्मद्रवे विख्याते पापं मे हर जानवी। नमामि गंगे तव पाद पंकजं सुरासुरैर्वन्दित दिव्यरूपं मुक्तिं च भुक्तिं ददासि नित्यं भावानुसारेण सदा नराणां, भावानुसारेण सदा नराणां। चयन तो वरेण्यम का ही होता है ना। <laughs> श्रद्धेय डॉक्टर साहब ने जी जी को बहुत सम्मान दिया, हम सब की ओर से बहुत बहुत प्रणाम है।